नमस्कार, Jugaadu Besty में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ और आज हम लोग जुगाड़ करने जा रहे हैं अपने इन संतरे के छिलकों का। संतरे के छिलकों के साथ साथ आप बाकी भी जो भी आप खट्टे फल यूज करते हैं उन सभी के छिलके आप कुछ इसी तरह से यूज कर सकते हैं। मौसम्बी के छिलके ले सकते हैं, आप नींबू के छिलके ले सकते हैं और चाहें तो जो हम लोग BioEnzyme बनाने जा रहे हैं उनको आप सारे के सारे ये खट्टे फलों के छिलके मिक्स करके भी बना सकते हैं और चाहें तो एक एक करके उनको सेपरेटली भी आप यूज कर सकते हैं। और इन बेकार पड़े छिलकों से हम लोग बनाएंगे अपना एक बहुत ही कारगर, बहुत ही इफेक्टिव MultipurposeSolution यानी कि BioEnzyme. हमारे पौधों के साथ साथ और भी कई तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब पौधों की बात आती है तो ज़रूर आपके मन में एक सवाल उठेगा कि हम खाना भी खिलाते हैं अपने पौधों को, यानी कि फर्टिलाइज भी करते हैं, पानी भी पिलाते हैं, तो फिर इसकी क्या ज़रूरत है? इसकी ज़रूरत है। देखिए, हम लोग भी खाना खाते हैं, बॉडी को कई बार हमें अपनी एनर्जी को बूस्ट करना होता है और उस एनर्जी को बूस्ट करने के लिए जो हम नॉर्मल रूटीन में खाना खाते हैं उसके साथ साथ हमें और भी बहुत कुछ बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है जो हम टाइम टू टाइम खाते रहते हैं। तो एक तरह से पौधों को टॉनिक समझ सकते हैं और टॉनिक के साथ साथ ये बहुत अच्छा सा आपका एक NaturalPesticide भी है। किसी भी तरह के कीड़े मकोड़ों का जो भी अटैक होगा वो भी खत्म हो जाएगा। कीड़े मकोड़ों के अलावा ये बहुत अच्छा सा आपका एक NaturalCleaner भी है। आपके पेड़ पौधे हमेशा रहेंगे नीट एंड क्लीन। आप हफ्ते में एक बार इसको स्प्रे करें और सारी समस्याएं खत्म। देखिए, पेड़ पौधों के साथ साथ आप घर की सफाई में भी बहुत अच्छे से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से ये हो गया हमारा एक MultipurposeSolution. और बनाना कैसे ये हम लोग फटाफट से देख लेते हैं। देखिए, इस तरह से आपको खट्टे फलों के छिलके इकट्ठा करने और जैसे कि मैंने पहले बताया, आप चाहें तो सबों को एक साथ मिक्स करके भी यूज करें और चाहें तो कुछ अलग-अलग यूज करें। आज मैं सिर्फ संतरे के छिलकों का बनाने जा रही हूँ। नींबू के छिलकों का सेपरेटली मैंने पहले बनाया हुआ था, अभी मैं बाद में आपको दिखाऊंगी। अब हमें क्या करना है, इनको छोटे-छोटे पीसेज में हम लोग काट लेंगे। काटना इसलिए चूँकि हमें इसको डालना है बॉटल में और बड़े छिलके बॉटल में डालने में दिक्कत होगी, तो इसलिए मैंने इसको काटा हुआ है छोटे-छोटे टुकड़ों में। अब हमें थोड़े से पानी की ज़रूरत पड़ेगी और थोड़ा सा हमें ज़रूरत पड़ेगी गुड़ की। देखिए, गुड़ मेरा पिछले साल का पड़ा हुआ था और सीलन की वजह से देखिए कुछ इस तरह से जम गया है, काला भी पड़ गया है, चूँकि एक साल पुराना गुड़ है। तो अगर आपके पास इस तरह का पुराना कुछ बचा हुआ पड़ा है तो आप वो यूज करें तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होगा। अगर नहीं है तो जो भी ताज़ा है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ एक हम लोग लेंगे बॉटल, कोई आप चौड़े मुंह का कंटेनर भी ले सकते हैं। बॉटल एक्चुअली जगह कम घेरेंगी, कहीं पर भी हम इसको रख सकते हैं, इसलिए मुझे लगता है कि बॉटल में बनाना ज़्यादा आसान होता है। और अब हम लोग इसमें डालेंगे गुड़। गुड़ जितने आप छिलके ले रहे हैं उसकी सिर्फ वन थर्ड क्वांटिटी आप रखेंगे।
तो कुछ अंदाजे से आप ले सकते हैं। देखिए मेरा जमा हुआ है तो शायद क्वांटिटी का आपको अंदाज़ा नहीं रहेगा, थोड़ा सा कम ज़्यादा भी होगा तो चल जाएगा, पर जो हमारा एक अच्छा सा रेशियो बनेगा वो होगा हमारा छिलकों का वन थर्ड गुड़। और बस अब ये छिलके हम लोग इसमें भर लेंगे बॉटल में। ये देखिए, इसीलिए मैंने उनको छोटे छोटे पीसेस में काटा हुआ था, अदरवाइज ये छिलके बहुत जल्दी गल जाते हैं, ज़रूरत नहीं होती, बस ज़रूरत होती चूँकि हमें बॉटल में भरना है, इसलिए चौड़े मुँह का आप बर्तन ले रहे हैं तो उसमें आपको काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हमें डालना है पानी। देखिए पानी हम डालेंगे दस गुना, यानी कि जितना गुड़ उसका तीन गुना हमारे छिलके और उसका दस गुना पानी, ये होगा हमारा रेशियो। बस बॉटल हमारी भर गई। और देखिए बॉटल ऊपर से आपको थोड़ी सी खाली भी रखनी है, आपको स्पेस बना के रखना है, पूरी ऊपर तक आपको बॉटल नहीं भरनी है। और इतनी बॉटल हमें खाली इसलिए रखनी है चूँकि इसमें बनेगी गैस, तो गैस के लिए भी हमें एक प्रॉपर स्पेस छोड़ना है बॉटल में। देखिए कुछ इतनी भर ली मैंने। बस अब ये बॉटल हमें रखनी है, कहाँ पर रखनी है, किसी ऐसी जगह पर जहाँ पर हमेशा हमारी नज़र पड़ती रहे। चूँकि इस बॉटल को हमें ढक्कन खोल के हमें डेली इसकी गैस निकालनी होगी, तो हम यहाँ पर ऐसी जगह रखेंगे जहाँ पर डेली मेरी नज़र पड़ेगी। गलती से भी अगर हम भूल जाएंगे तो इसमें गैस इतनी बनेगी कि शायद आपकी बॉटल फट भी सकती है, इसलिए अपनी नज़रों के सामने रखना है। डायरेक्ट सनलाइट में आपको नहीं रखना है, आपको खुले में ही रखना है, पर इसमें डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ेगी। देखिए गैस कुछ इस तरह से निकलेगी आपकी। जब आप इसकी कैप खोलेंगे तो कुछ इस तरह से इससे गैस रिलीज होगी और ये गैस रिलीज करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। देखिए इस तरह से, देखिए कितनी गैस बन रही है। और ये जब सारी की सारी गैस बाहर निकल जाएगी तभी हम दोबारा से इसका ढक्कन बंद करेंगे। फिर नेक्स्ट डे फिर हमें वही सेम प्रक्रिया करनी है, हमें ढक्कन खोल के इसकी गैस रिलीज करनी है। चौबीस घंटे में आपको एक बार इसको ज़रूर करना है, इसकी गैस ज़रूर बाहर निकालनी है। आप दिन में दो बार कर सकते हैं, दो बार कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, पर एक बार तो निश्चित तौर पर आपको करना ही करना है। और देखिए ये तैयार कैसे होगा, आपको कैसे पता चलेगा, इसके लिए भी देखिए ये छिलके ऑटोमेटिकली आपके ये तली में बैठते चले जाएंगे, छिलके सारे ऊपर से आ जाएंगे नीचे। जैसे जैसे हमारा ये प्रोसेस कंप्लीट होता जाएगा तो सारे छिलके ऊपर से नीचे आ जाएंगे। देखिए आप चाहें तो इसमें डेट डाल के भी रख सकते हैं, तो आपको कुछ आइडिया रहेगा कि आपने किस डेट में बनाया और कब तीन महीने कंप्लीट होंगे, क्योंकि इसको कंप्लीट होने में पूरे के पूरे लगेंगे तीन महीने। देखिए इसमें गैस भरी हुई है, बॉटल इतनी टाइट हो गई है, आप छू के ही आपको पता चल जाएगा कि बॉटल के अंदर कितनी गैस है, बहुत ज़्यादा टाइट है, बॉटल बिल्कुल भी दब नहीं रही है। तो अब हमें ज़रूरत है इससे गैस निकालने की, और गैस ना निकालने का भी मैं आपको नुकसान बताऊंगी, बॉटल आपकी ब्लास्ट हो सकती है। अभी देखिए तो देखा आपने, कुछ इस तरह का नज़ारा हो सकता है अगर आप इसकी गैस निकालना भूल जाएंगे। इसलिए मैंने कहा कि जब जहाँ पर भी ये बॉटल्स आप रखें तो अपनी नज़रों के सामने रखें, जिससे कि आप जब भी गार्डन में जाएं तो आप इसका कैप निकालें और इसकी गैस को बाहर निकल जाने दें, क्योंकि अगर बॉटल हमारी ब्लास्ट हो गई तो शायद हमें नुकसान भी हो सकता है। तो इस वजह से मैं फिर से वही रिमाइंड करा रही हूँ कि इसकी गैस निकालना बहुत ज़रूरी है और लगभग एक महीने तक इसमें इतनी ही गैस बनेगी। उसके बाद धीरे धीरे गैस बननी कम हो जाएगी और इसको बनने में लगेगा पूरा तीन महीने का वक्त। जब तीन महीने का आपका वक्त पूरा हो जाएगा तब आप इसको छान के कहीं पर भी किसी भी कंटेनर में इसको स्टोर करके रख सकते हैं। और इन छिलकों को फेंकना नहीं है, इन छिलकों को आप नहीं फेंकेंगे, इन छिलकों को हम लोग दोबारा यूज करेंगे। अपनी कोई भी किचन वेस्ट की कंपोस्ट बनाते हैं, जो भी बनाते हैं उसमें आप ये डाल देंगे तो ये दोबारा से आपके रीयूज हो जाएंगे और जो आपकी किचन वेस्ट की कंपोस्ट बनेगी तो वो बहुत जल्दी से आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, जल्दी से आपकी कंपोस्ट बन जाएगी। और देखिए तीन महीने बाद जब आपका ये कंप्लीट हो जाएगा आप इसको छान के लिक्विड भर के रख लेंगे। और यूज कैसे करना ये भी हम लोग जान लेते हैं। तो यूज करने के लिए आप इसको एक लीटर पानी में आप डालेंगे एक ढक्कन, यानी कि पाँच से छः एम एल के बराबर मात्रा आप डालेंगे, उतनी ही पर्याप्त होगी। बस आप अपने सारे पेड़ पौधों में इसको स्प्रे कर सकते हैं। पौधों को एक मिलेगा नेचुरल सा टॉनिक, आपके घर की भी सफाई बहुत अच्छे से हो सकती है, सारे होंगे फ़ायदे ही फ़ायदे। तो जल्दी से आप भी बनाइएगा, बना के रखिए और बस जल्दी हाजिर होती हूँ अपने किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you.